सो ही गाइस, एक और नई video में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज की इस video में हम आपको gents kurte ki cutting करना बताएंगे। तो दोस्तों इस kurte ki cutting हम लूज़ में करेंगे। लूज़ में kurte ki cutting किस तरीके से करते हैं तो इसमें हम आपको सारे पॉइंट्स बताएंगे और जो भी आपके डाउट्स हैं वो क्लियर करेंगे। तो इस video को आप पूरा ज़रूर देखिएगा, video को बिल्कुल भी स्किप ना करें और लास्ट तक ज़रूर देखें। तो दोस्तों इस kurte ki cutting करने के लिए हमने जो फैब्रिक लिया है वो पौने तीन मीटर है। इसमें हमारी जो चौंतीस इंच kurte की लंबाई आसानी के साथ निकल आएगी। दोस्तों video शुरू करने से पहले हम लोग इसका जो है मेजरमेंट समझ लेते हैं। दोस्तों चौंतीस इंच इसकी लंबाई है, सोलह इंच इसका तीरा है, चौंतीस इंच सीना है, साढ़े इक्कीस इंच बाजू की लंबाई है और इसकी जो मोरी है वो दस इंच है, साढ़े चौदह इंच कॉलर है। एक मार्क हम ऊपर से लगा लेते हैं। दोस्तों ये वाला मार्क जो है हम कपड़े को सीधा करने के लिए लगाते हैं। तो इस वाले मार्क से हम जो है लंबाई का निशान लगाएंगे। तो लंबाई है हमारी चौंतीस इंच, तो चौंतीस इंच पर हम एक मार्क लगाएंगे और आधा इंच मार्जिन का और लगा लेंगे। अब दोस्तों हम आर्मोल का निशान लगाएंगे। तो आर्मोल का निशान हम सीने का एक बटे चार भाग करके लगाते हैं। तो सीना चौंतीस इंच है तो इसका आर्मोल साढ़े आठ इंच पे लगाएंगे। इसमें हम पूरा आर्मोल लगाएंगे। यदि आपको आर्मोल थोड़ा सा और ढीला पहनना है तो आप दो सूत और बढ़ा सकते हैं। अब दोस्तों तीरे का निशान लगाएंगे। तीरा है हमारा सोलह इंच, तो सोलह का हम हाफ करेंगे, आठ इंच प्लस आधा इंच इसमें जो है मार्जिन का ऐड करके निशान लगा देंगे। हाले का निशान किस तरीके से लगाते हैं दोस्तों, चलिए हम आपको हाले का निशान भी बता देते हैं। दोस्तों हाले का निशान हम लोग सीने का बारहवां हिस्सा करके लगाते हैं। वैसे दोस्तों हमने आपको हर video में बताते हैं जो हाले का निशान है वो हम कम ही लगाते हैं, जिससे जब भी हम जो हाला काटेंगे तो जैसे हमारा हाला बड़ा हो जाए तो उसे हम छोटा नहीं कर सकते हैं। यदि हमारा हाला छोटा होगा तो उसको हम बड़ा कर सकते हैं आसानी के साथ। तो इस तरीके से हम हाले को छोटा ही काटते हैं। ताबीज का निशान लगाएंगे तो इसमें हम ताबीज का निशान लगा लेंगे दस इंच या साढ़े दस इंच पर। जब हमारा ये बनकर तैयार होगा तो हमारा ग्यारह इंच या बारह इंच ताबीज़ बनकर तैयार हो जाएगा। इसकी जो कंधी हम डाउन करेंगे तो कंधी डाउन करेंगे हम एक इंच। यदि किसी के ज़्यादा शोल्डर डाउन है तो आप सवा एक इंच भी कंधी डाउन कर सकते हैं। तो दोस्तों इस तरीके से हम एक इंच अंदर की तरफ लेंगे। इसका जो सीना है वो चौंतीस इंच है, तो चौंतीस का हम एक बटे चार भाग करेंगे तो हमारा हुआ साढ़े आठ इंच। तो साढ़े आठ इंच पे निशान लगाएंगे और इसमें जो हम लूजिंग देंगे वो ढाई इंच की देंगे।
चाक का निशान लगाएंगे तो चाक का निशान हम इसमें 15 इंच या साढ़े पंद्रह इंच रख लेंगे, क्योंकि इस कुर्ते की जो लंबाई है वो कम है। वैसे चाक का निशान हम 16 इंच पर रखते हैं। तो यहाँ से हम इसको नाप लेंगे और उतना ही निशान हिप पर लगा देंगे। अब दोस्तों जैसे आपको हिप में थोड़ा सा लूज़ पहनना है, यदि आप किसी बुजुर्ग का Kurta cutting कर रहे हैं तो आप हिप एक इंच एक्स्ट्रा करके निशान लगा सकते हैं, यानी एक इंच आप ज़्यादा रख सकते हैं हिप में, तो वहाँ से लूज़ हो जाएगा। यहाँ से हम निशान लगाएंगे साढ़े छः इंच पर या छः इंच पर भी लगा सकते हैं आप। तो यहाँ से हम सिर्फ आधा इंच कमर में कम करेंगे और उतना निशान लगा देंगे। ये दोस्तों हम लोग लूज़ में Kurta cutting कर रहे हैं, तो हम इस तरीके से पटरी को लेंगे और इस तरीके से हम इसमें शेप दे देंगे। नीचे भी हम इसमें शेप दे देंगे, आर्मोल में भी हम शेप दे देंगे। तो दोस्तों इस तरीके से हम नीचे बटन पर भी शेप दे देंगे, जिससे हमारे कोने हैं वो निकले ना। तो हल्का सा हमें राउंड देना है नीचे की तरफ। पॉकेट का निशान लगाएंगे तो पॉकेट का निशान जहां से हमने चाक खोला है वहां से हम ऊपर की तरफ लेंगे डेढ़ इंच, और जो मुंह रखेंगे हम वो पॉकेट का रखेंगे छः इंच या साढ़े छः इंच। तो इस तरीके से हम इसमें मार्क लगा लेंगे। तो दोस्तों फ्रंट पार्ट के हमारे जो मार्क हैं वो लगकर तैयार हो गए हैं। अब दोस्तों हम इसकी cutting करेंगे। यदि आपने अभी तक हमारे चैनल LT Tailors को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे चैनल LT Tailors को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और पास में लगी हुई बेल आइकन यानी घंटी के बटन को ज़रूर ऑन कर दें, जिससे जब भी हम कोई नया वीडियो अपलोड करेंगे तो उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत और सबसे पहले मिल जाएगा। तो दोस्तों अब हम बैक पार्ट की cutting करेंगे। तो बैक पार्ट की cutting करने के लिए जिस तरीके से हमने फ्रंट पल्ले का कपड़ा बिछाया हुआ था उसी तरीके से हम बैक के लिए भी कपड़े को बिछा लेंगे। और दोस्तों जो हमने फ्रंट पार्ट कट किया हुआ है उसको हम इसी के ऊपर बिछा देंगे। लेकिन दोस्तों आपको ध्यान रहे कि जो हमारी बैक है कुर्ते की वो सलग करती है, तो इसके लिए आप तीन इंच ऊपर से कपड़ा छोड़कर बिछाएं। तो इस तरीके से हम बैक में जो बैक उठाएंगे तो वो ढाई इंच उठा लेंगे। तो इस तरीके से हमने ढाई इंच पर निशान लगा लिए हैं। निशान लगाने के बाद दोस्तों हम इसको सीधा कर देंगे।
अब दोस्तों जो बैक का हाला डाउन करेंगे वो हाला हम डाउन करेंगे डेढ़ इंच या पौने दो इंच। तो इस तरीके से हमने इसमें मार्किंग कर ली है। इन मार्कों को हम सीधा कर लेंगे। सीधा करने के बाद दोस्तों हम इसमें शेप दे देंगे। तीरे का निशान लगाएंगे तो तीरा है हमारा 16 इंच, तो 16 का हाफ करेंगे 8 इंच प्लस आधा इंच इसमें मार्जिन का और ऐड करेंगे। ऐड करने के बाद दोस्तों पटरी से हम इसको हल्का सा क्रॉस में निशान लगाएंगे। निशान लगाने के बाद हम इसमें शेप दे देंगे। इस तरीके से हमारे बैक पार्ट में भी मार्किंग हो गई है, इसकी भी हम cutting कर लेते हैं। तो दोस्तों इस तरीके से बैक और फ्रंट की cutting हो गई है। अब दोस्तों बाजू की cutting करेंगे। तो बाजू cutting करने के लिए जो हमारा बचा हुआ फैब्रिक है उसको हम डबल फोल्ड कर लेंगे। डबल फोल्ड करने के बाद दोस्तों हम एक बार इसको और फोल्ड करेंगे, वो हम करेंगे क्रॉस में। आप सीधा भी कर सकते हैं। तो हम इसको क्रॉस में रखते हैं। तो अच्छे तरीके से हम इसको बिठा लेंगे। बिठाने के बाद दोस्तों हम एक ऊपर से मार्क लगाएंगे। हम लंबाई का निशान लगाएंगे। तो लंबाई है हमारी साढ़े इक्कीस इंच बाजू की, तो इसमें हम आधा इंच और ऐड करेंगे तो 22 इंच पर हम निशान लगाएंगे, क्योंकि आधा इंच जो हमारी बाजू अटैच होती है उसमें चला जाता है मार्जिन का। तो इस तरीके से दोस्तों हम नीचे मोरी में डेढ़ इंच का मार्जिन रखेंगे। जो हमारी मोरी फोल्ड होगी उसके लिए आप दो इंच भी रख सकते हैं। यहाँ पर हम निशान लगाएंगे छः इंच का। दोस्तों इसकी जो मोरी है हमारी दस इंच है, मोरी हम फिटिंग में कर रख रहे हैं। अब दोस्तों किस तरीके से हम यहाँ पर निशान लगाएंगे, जैसे आर्मोल हमने काटा हुआ था साढ़े आठ इंच, तो हम नौ इंच रखेंगे और क्रॉस में साढ़े नौ इंच या आप पौने दस इंच भी रख सकते हैं। तो इस तरीके से हम क्रॉस में निशान लगा लेंगे। निशान लगाने के बाद दोस्तों हम सेफर से इसमें शेप दे देंगे। यदि आपको फिटिंग में रखनी है तो आप फिटिंग में शेप दे दें और लूज पहनना है तो आप पटरी की सहायता से इसमें शेप दे सकते हैं। यहाँ पर हम शेप दे देंगे। शेप देने के बाद दोस्तों अब हम इसकी भी cutting कर लेते हैं।
यदि दोस्तों आपको cutting करने में कोई भी समस्या आती है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख सकते हैं, हम आपके मैसेज का रिप्लाई ज़रूर करेंगे। और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिया है तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आप हमें इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। तो दोस्तों बाजू की भी cutting हो गई है। अब हम पॉकेट की cutting करेंगे। तो पॉकेट के लिए हम इस तरीके से कपड़ा फोल्ड कर लेंगे, क्योंकि जो पॉकेट है हमारी दोनों पॉकेटों को हम एक साथ में निकालेंगे। तो इस तरीके से हम फोल्ड कर लेंगे, इसको हम सीधा कर लेंगे कपड़े को। एक बार हम इसको और फोल्ड करेंगे, जितना हमें पॉकेट का नीचे का मुंह रखना है तो इस तरीके से हम छः इंच रखेंगे इस पॉकेट की जो गहराई है। तो इसको हम फोल्ड करेंगे साढ़े छः इंच, आधा इंच हमारा जो है मार्जिन में चला जाएगा। एक बार हम इसको और फोल्ड कर लेते हैं। फोल्ड करने के बाद दोस्तों हम इसमें तीन इंच पर निशान लगाएंगे और जो पॉकेट की लंबाई रखेंगे वो रखेंगे साढ़े तेरह इंच या चौदह इंच। इसको हम क्रॉस कर लेंगे, इसकी हम cutting कर लेते हैं। तो दोस्तों इस तरीके से हमारे ये लूज़ कुर्ते की cutting हो गई है। यदि आपको fitting में कुर्ते की cutting चाहिए तो उस video का link हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स और आई बटन में दे देंगे। और यदि आपको इसकी stitching का video चाहिए हम उसका भी link डिस्क्रिप्शन बॉक्स और आई बटन में दे देंगे। तो दोस्तों आज की video में इतना ही। यदि आपको हमारा ये video अच्छा लगा हो तो video को लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। तो दोस्तों आज की video में इतना ही, मिलते हैं आपसे एक और नई video के साथ। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।